देश की माननीय सर्वोच्च अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट को लेकर एक अवधारणा जो सबसे ज्यादा सर्वोपरि है दोस्तों, वो ये है कि मामले में चाहे कोई भी शख्स हो, न्याय जरूर मिलेगा और हर कानून को ध्यान में रखते हुए, संविधान को ध्यान में रखते हुए ये न्याय मिलेगा। मगर जो अवधारणा नहीं बननी चाहिए दोस्तों, वो अवधारणाएं भी बनती जा रही हैं, बन चुकी हैं। अब इन्हीं अवधारणाओं को खत्म करने का काम देश के मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ साहब कर रहे हैं और हर रोज कर रहे हैं। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने एक बार फिर कुछ अलग कहा है दोस्तों। अब ये अलग क्या है और कितने मायने हैं इसके, आपको इस खबर में हम एक एक जानकारी देंगे, सब कुछ बताएंगे दोस्तों। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, CJI डीवाई चंद्रचूड़ का वो बयान काफी चर्चा का विषय बना, जहां उन्होंने वकालत के पेशे में महिलाओं की सहभागिता की बात की और वो जो खबर है वो हमने आपको दिखाई थी, जहां उन्होंने महिलाओं के अधिकारों की बात कही, महिलाओं की सहभागिता की बात कही। अब उनके दूसरे बयान की चर्चा इस वक्त हो रही है। इस वक्त आपके स्क्रीन पर आपको हम लाइव लॉ की खबर दिखा रहे हैं दोस्तों। इस खबर के मुताबिक तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने CJI डीवाई चंद्रचूड़ के मदुरै में हुए कार्यक्रम में उनसे एक बात कही। चेन्नई, मुंबई और कोलकाता जैसे शहरों में सुप्रीम कोर्ट के क्षेत्रीय बेंच स्थापित करने चाहिए, यह अनुरोध एम के स्टालिन ने किया CJI डीवाई चंद्रचूड़ से, जिसके जवाब में CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने क्या कहा दोस्तों, वो सुनिए। लाइव लॉ की खबर के मुताबिक उन्होंने कहा कि मैं दिल्ली में ना रहने वाले वकीलों और छात्रों की पहुंच सुप्रीम कोर्ट तक सुनिश्चित करने का प्रयास कर रहा हूं। मैं हमेशा कहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट तिलक मार्ग ही नहीं है, सुप्रीम कोर्ट सिर्फ तिलक मार्ग नहीं है बल्कि पूरे देश का सुप्रीम कोर्ट है। CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने आगे ये भी कहा दोस्तों कि उन्होंने हाइब्रिड सिस्टम शुरू किया है ताकि जितने भी लोग अलग-अलग जगह से काम कर रहे हैं उनकी पहुंच सुनिश्चित की जा सके। हाइब्रिड सिस्टम क्या सुनिश्चित करता है दोस्तों? सुनिश्चित करता है कि वकील देश में कहीं भी काम कर रहा हो, सुप्रीम कोर्ट के सामने वो कहीं पर भी रहकर उपस्थित हो सके और इस तरह से जजों और एडवोकेट्स के बीच एक सहज संबंध जो है सुनिश्चित हो सके। तो यहां सबसे ज्यादा जरूरी और अहम बात उन्होंने ये कही दोस्तों कि सुप्रीम कोर्ट पूरे देश के लिए है। अब चाहे वो वकालत करने वाले लोगों की बात हो या देश के अलग-अलग राज्यों के नागरिकों की बात हो, CJI डीवाई चंद्रचूड़ को टेक सेवी CJI के तौर पर देखा जाता है दोस्तों। उनको टेक सेवी CJI के तौर पर जाना जाता है क्योंकि जब से डीवाई चंद्रचूड़ साहब CJI बने हैं उनके फैसलों में टेक्नोलॉजी के प्रति या टेक्नोलॉजी की अहमियत जो है दोस्तों वो साफ झलकती है, वो साफ दिखाई देती है, जिसे वो सुप्रीम कोर्ट में जगह-जगह इंप्लीमेंट भी कर रहे हैं इस वक्त। हम सभी जानते हैं कि हर पेशे में भाषा जो होती है दोस्तों, किसी की हिंदी होती है, किसी की स्थानीय भाषा होती है, वो एक बाधा ज़रूर बन सकती है, जिसे हम लैंग्वेज बैरियर के नाम से जानते हैं। यही बात वकालत के पेशे पर भी निर्भर करती है, वकालत के पेशे पर भी लागू होती है। वहाँ रह रहे लोगों के लिए भी एक बड़ी समस्या मानी जाती है और इसी समस्या का हल निकालने के लिए जो तरीके अपनाए जा रहे हैं, सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने उन तमाम तरीकों का भी ज़िक्र किया। उन्होंने कहा कि न्याय वितरण प्रणाली को लोकलाइज करने के लिए और इसे नागरिकों के करीब लाने की कोशिश में हमने एआई की सहायता से तमिल सहित संविधान में मान्यता प्राप्त अन्य आधिकारिक भाषाओं में जजमेंट्स का अनुवाद करना शुरू किया है। यानी सीधे तौर पर ट्रांसलेशन जो है जजमेंट्स का, चाहे फिर वो किसी भी भाषा में क्यों ना हो, स्थानीय भाषा में हो, काफी लोगों को परेशानी होती है तो उसमें भी ट्रांसलेशन शुरू कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि मुझे आशा है कि ये ना केवल अदालतों को नागरिकों के करीब लाएगा, बल्कि साथ साथ उन वकीलों की भी मदद करेगा जो अंग्रेजी भाषा से परिचित नहीं है। इसी के साथ साथ उन्होंने उस कार्यक्रम में तमाम जजों से एक अनुरोध किया। दोस्तों, आज तक की खबर क्या कहती है इस वक्त आपकी स्क्रीन पर आज तक की खबर है। इस खबर के मुताबिक सीजेआई साहब ने कहा कि मैं मद्रास हाईकोर्ट के तमाम जजों से यह अनुरोध करता हूं कि वो युवा जूनियर्स को प्रोत्साहित करते रहें और भाषा को कभी भी बाधा ना बनने दें, क्योंकि भाषा बाधा बन गई तो फिर वहां पर बहुत मुश्किलें खड़ी होती है। सीजेआई ने कहा कि अंग्रेजी हमारी पहली भाषा नहीं है, हम अपनी मातृभाषा में सोचते हैं, अपने विचारों को रखते हैं। मैं उन सभी युवा वकीलों से अनुरोध करना चाहता हूं जिन्हें अंग्रेजी में संवाद करने में कुछ कठिनाई का सामना करना पड़ता है, वो बिल्कुल भी निराश ना हो। तो चाहे वो बात हो बुजुर्गों की दोस्तों, चाहे वो बात हो महिलाओं की, चाहे वो बात हो जजों की, उनकी नियुक्ति की बात हो, कॉलेजियम प्रणाली में इस वक्त नियुक्ति की भी चर्चा चल रही है जजों की, या चाहे फिर वो बात हो वकालत पेशे में काम करने वाले वकीलों की, अब उसमें महिला हो पुरुष हो, उनको जो परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है उन सब की बात, सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ साहब किसी को कभी निराश नहीं होने देते। इतना तो पता चल गया है। उनकी इसी खूबी के सब कायल हैं। इस समय जहां न्याय की तलाश हो रही है दोस्तों, लोगों के दिमाग में, कर्मचारियों के दिमाग में, किसी पेशे में काम करने वाले के दिमाग में जहां ये चल रहा था कि आखिर हमारी बात कौन ही सुनेगा, उनकी इस सोच को डीवाई चंद्रचूड़ साहब हर रोज बदल रहे हैं। इसीलिए सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ को अदालत के बारे में एक अलग परसेप्शन बनाने का श्रेय दिया जा रहा है दोस्तों, कि जब से वो सीजेआई बने हैं एक अलग परसेप्शन क्रिएट हुआ है। ये श्रेय कौन दे रहा है ये भी आपको बता देते हैं। इस वक्त आपके स्क्रीन पर आपको जनसत्ता की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर क्या कहती है दोस्तों?
इस खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस दीपक गुप्ता ने जनसत्ता को एक इंटरव्यू दिया और उस इंटरव्यू में दीपक गुप्ता ने सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के बारे में बहुत सी बातें रखी। उन्होंने कहा, यानी सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस दीपक गुप्ता ने कहा कि जब सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ भारत के मुख्य न्यायाधीश का पदभार संभालने जा रहे थे तो उन्होंने कहा था, यानी दीपक गुप्ता साहब ने कहा था कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के सामने एक सबसे बड़ी चुनौती होगी। और वो क्या होगी? वो ये होगी कि न्यायपालिका को लेकर जो परसेप्शन समाज में क्रिएट किया गया है, यानी जो धारणा बनाई गई है, उस धारणा को तोड़ना, ये सबसे बड़ी चुनौती होगी। उन्होंने कहा बेशक कुछ ही लोगों के मन में सही, मगर ये जो धारणा है कि न्यायपालिका पूरी तरीके से स्वतंत्र नहीं है, इसको खत्म करना पड़ेगा। जब पूर्व जस्टिस दीपक गुप्ता से पूछा गया कि CJI चंद्रचूड़ जी के सामने जितनी भी चुनौती थी, आखिर वो उस चुनौतियों पर किस हद तक खरे उतरे हैं, तो दीपक गुप्ता साहब का कहना था, जस्टिस दीपक गुप्ता का, कि बहुत हद तक वो खरे उतरे हैं। उन्होंने कहा अब जो प्रस्ताव आ रहे हैं उनमें काफी डिटेलिंग रहती है, पहले डिटेलिंग नहीं रहती थी। किसी का नाम प्रस्तावित किया जा रहा है या सुझाया जा रहा है कि इनको आप चुने तो क्यों किया जा रहा है, इसकी बाकायदा पूरी डिटेलिंग रहती है, ना कि केवल फैसला बताकर छोड़ दिया जाता है कि ये है, इनको आपको स्वीकार करना है तो आप स्वीकार कीजिए। उन्होंने कहा सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के आने से न्यायपालिका को लेकर लोगों का परसेप्शन जो है वो बदला है। पिछले पांच से छह महीनों में न्यायपालिका का लिबरल एटीट्यूड देखने को मिला है, ये जस्टिस दीपक गुप्ता ने कहा, जो कि सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस रह चुके हैं। सरकार के खिलाफ जो आवाज है उसे भी गंभीरता से सुना जा रहा है, ऐसा भी उन्होंने कहा। उन्होंने कॉलेजियम को लेकर कहा दोस्तों कि एक तरफ सरकार ये कहती है कि उन्हें कॉलेजियम में पारदर्शिता चाहिए, उन्हें अदालती मामलों में पारदर्शिता चाहिए, फिर सुप्रीम कोर्ट जानकारी सार्वजनिक कर देता है तो कहते हैं कि वो डिटेल सार्वजनिक नहीं बल्कि गोपनीय रखनी थी। ये कैसा रवैया है भला, ये जस्टिस दीपक गुप्ता ने कहा दोस्तों। यानी कुल मिलाकर सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के फैसलों की ना सिर्फ सराहना हो रही है बल्कि उनके फैसलों को मिसाल के तौर पर भी निश्चित तौर पर देखा जा रहा है दोस्तों। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।